नमस्कार दोस्तों, study track चैनल पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे William Wordsworth द्वारा लिखी गई एक poem composed upon Westminster Bridge. इसे शुरू करने से पहले मैं आपको इस पोएम से संबंधित जानकारी दे दूं जिससे आपको यह पोएम अच्छे से समझ में आ सके। दोस्तों, इस पोएम का नाम है कंपोज्ड अपॉन Westminster Bridge और यह एक 14 लाइंस की छोटी सी पोएम है जिसे सोनेट कहा जाता है। और इस पोएम को थर्टी फर्स्ट जुलाई से September 3 1807 के बीच लिखा गया और poems इन टू वॉल्यूम्स नाम के पोइट्री कलेक्शन में 1807 में पब्लिश की गई। और यह सोनेट पेट्रार्क सोनेट पर आधारित है जिसमें एट लाइंस का ऑक्टेव और सिक्स लाइन का एक सेस्टेट मौजूद है और इस सोनेट को इएम्बिक पेंटामीटर में लिखा गया है। और इस सोनेट की राइम स्कीम है A B B A A B B A C D C D C D. और इसमें कुछ लिटरेरी डिवाइसेस का भी यूज हुआ है जैसे assonance, consonance, enjambment, hyperbole, imagery, simile आदि। इकतीस जुलाई 1802 को जब William Wordsworth अपनी बहन डोरथी के साथ लंदन से कैल्सी जा रहे थे तो उस समय वह Westminster Bridge जो कि थेम्स नदी के ऊपर है उससे लंदन का शांत नज़ारे के बारे में डिस्कस करते हैं और वह लंदन की शांति और सुंदरता को इस पोएम में बताते हैं। तो चलिए सोनेट को शुरू करते हैं। Earth has not anything to show more fair, dull would he be of soul who could pass by a sight so touching in its majesty. This city now doth like a garment wear the beauty of the morning silent bear. Ships, towers, domes, theatres and temples lie unto the fields and to the sky, all bright and glittering in the smokeless air.
Open.
इन लाइनों में कवि कहता है कि जो Westminster Bridge से लंदन का नज़ारा दिखता है, धरती पर उससे सुंदर कुछ भी नहीं है। यदि कोई व्यक्ति जो इस ब्रिज से गुजरता है और यहाँ से गुजरते वक्त जो सुंदरता उसे दिखाई देती है, यदि वह इस सुंदरता को नहीं निहार पाता तो उस व्यक्ति का स्वभाव नीरस या डल तरह का है, या फिर ऐसा व्यक्ति जिसे किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है। लंदन शहर सुबह के समय इतना खूबसूरत दिखाई देता है मानो इससे खूबसूरती का कपड़ा बनाकर पहन लिया हो। और शहर बिल्कुल शांत है और वहाँ का माहौल एकदम एकांत में है। इस ब्रिज से कवि को नदी में तैरने वाले जहाज और लंदन के टावर, domes, थिएटर और मंदिर दिखाई देते हैं।
और ऐसा लग रहा है जैसे ये इमारतें आसमान को छू रही हों। और सुबह के समय लंदन में कोहरे वाली हवा नहीं चल रही है जो हमेशा चलती थी, जिसके कारण शहर बिल्कुल एकदम चमक रहा है और शांत है। दोस्तों, एंजैम्बमेंट उसे कहा जाता है जब पूरी बात एक पंक्ति में पूरी नहीं होती और यह पहली पंक्ति में विराम लेकर अगली पंक्ति में समाप्त होती है। जैसे Dull would he be of soul who could pass by a sight so touching in its majesty. और इसमें हाइपरबली का भी यूज हुआ है। दोस्तों, हाइपरबली उसे कहा जाता है जब किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया हो। और इस सोनेट की इस लाइन फर्स्ट लाइन में earth has not anything to show more fair. दोस्तों, इसमें पर्सोनिफिकेशन का यूज हुआ है। पर्सोनिफिकेशन उसे कहते हैं जब जब किसी निर्जीव चीज़ को सजीव गुणों से दर्शाया जाता है। जैसे the city now doth like a garment wear, never did sun more beautifully steep in his first splendour valley rock or hill, never saw I never felt a calm so deep. इन लाइनों में कवि कहता है कि सूर्य भी उगते समय इतना सुंदर नहीं लगता और यह सूर्य की किरणें इतना सुकून घाटी, चट्टानों और पहाड़ी से गुजरने के दौरान भी नहीं देती। दोस्तों, जब सूर्य की किरणें सुबह सुबह घाटियों, चट्टानों और पहाड़ियों के बीच से गुजरती है तब ऐसा लगता है कि वह बहुत सुंदर है, परंतु ये सब लंदन की खूबसूरती के आगे कुछ भी नहीं है। इसके साथ कवि कहता है कि मैंने आज तक कभी भी इतनी शांति और पहले कभी भी इतना सुकून महसूस नहीं किया जितना कि लंदन में सुबह के समय आज कर रहा हूँ। The river glideth at his own sweet will, dear God the very houses seem asleep, and all that mighty heart is lying still. इन लाइनों में कवि कहता है कि जो थेम्स रिवर है वह बिल्कुल शांति के साथ बह रही है और जो इस ब्रिज के नज़दीक या इस नदी के नज़दीक जितने भी घर हैं वह बहुत सुंदर दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि वहाँ अब बहुत शांति है और लोग सोए हुए हैं। और इसमें इमेजरी का यूज हुआ है, जैसे the river glideth at his own sweet will and the city now doth like a garment wear. दोस्तों, इसी के साथ हमारी ये पोएम कंप्लीट होती है। यदि आपको पोएम अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और ऐसी ही स्टडी रिलेटेड वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल study track को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर दें, जिससे आने वाली हमारी नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।